पंजाब की सिमा से लेकर दिल्ली हर्याना बॉडर पर रोड उपर अलग-अलग किसान उनियोनों की अपिल पर जो किसान भाई आज अपना अंदोलन कर रहे हैं वो सभी को मैं अपिल करना चाहता हूँ कि भारत सरकार आपसे चर्चा करने के लिए तैयार है तीन डिसंबर को कुसी मंत्री जीने आपको निमंत्रन पत्र भेजा है चर्चा के लिए और भारत सरकार आपकी हर समस्या और आपकी हर मांग पर विचार विमर्स करने के लिए तै कि दूसरा अभी अलग-अलग जगा पे निशनल हाईवे पर स्टेट हाईवे पर किसान भाई अपने ट्रैक्टर और ट्रॉली के साथ इतनी ठंड में खुले में बैठे हुए हैं इस सब को मैं अपिल करना चाहता हूं कि दिल्ली पुलीस आपको एक बड़े मैदान के अंदर सीफ्ट करने के लिए तयार है आप कुपिया वहाँ पर जाएए वहाँ पोलीस परमिसन भी आपको कारेक्रम करने की दी जाएगी आप वहाँ पर मन्च भी लगा सकते हैं वहाँ टॉयलेट्स आदी सुउविधाय भी बना दी गई है वहाँ पर एम्बिलन्स की और स्वास् किये हुए स्थान पर जाकर अपना धर्णा प्रदसन सांती पुर्ण तरीके से लोक्तांत्रिक तरीके से करते हैं तो मुझे लगता है कि इससे किसानों की भी परेशानी कम होगी और आवाजाही कर आम जनता की भी परेशानी कम होगी और अगर किसान उन्यन चाहते हैं कि भार एक स्ट्रक्चर जगे पे अपने अंदोलन को सीट करते हैं और वहाँ पर आप अच्छी तरीके से सेट हो जाते हैं दूसरे ही दिन भारत सरकार आपके साथ आपकी समस्या और मांगों के लिए बातचीत करने के लिए तयार है अता किसान उनियन के सभी नेताओं को मैं एक कहना चाहता हूं कि आप सारे किसान भाईयों को लेकर जो स्थान दिल्ली पुलिस ने तय किया है वहीं पर आजाईए पुलिस परमिसन के साथ सांटी पूर्वक तरीके से लोगतांत्रिक तरीके से आपका अंदोलन चालू रखे और सिग्र भारत सरकार आपसे बातचित करने के लिए तैयार है बातचित को भी आगे बढ़ाईए इसमें किसानों की भी सुईदा ज्यादा रहेगी और रोड पर आने जाने वाले नागरिकों की भी सुईदा ज्यादा रहेगी ये बात के लिए मैं किसान भाईयों को फिर कांडूलन भी जारी रच चते हैं। धन्यवादा